टाक्स जुडी परिशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरन तैयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान केंद्र और राजी सरकार किसानों को हर संभव साहता देने का प्रयास कर रही है किसानों और क्रिशी के विकास के लिए योजनाय चला रही है इसका लाग किसानों को भी मिल रहा है किसानों को आर्थिक और तकनीकी साहता दी जा रही है ताकि वो उत्पादन बढ़ा सके और उनकी आय बढ़ सके इसके तहट सरकार किसानों के लिए एक और खुश खबरी लेकर आई है खबर ये है कि सरकार कीट नाशक पर सबसीडी बढ़ाने की योजना पर विचार कर सकती है हिमाचल प्रदेश के बागवानी विभाग द्वारा यह पहल की जा रही है जिसके तहट कीट नाशकों की खरीद करने पर किसानों को डीबीटी के जरिये सबसीडी योजना का लाग मिल सकता है किसानों को सबसीडी देने की योजना के तहद बागवानी विभाग अपने अधिकारियों द्वारत दिये गए सुझाव को बाद तैयार की गई योजना में सबसीडी प्रक्रिया को और भी सरल बनाने पर विचार करेगी गौर तलब है कि इस योजना को पिछले साल भी लागू किया गया था पर योजना को लेकर फल उतपातकों की तरफ से अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली थी क्योंकि इसके तहट राजे भर के दुकानों में सबसीडी पर कीट नाशकों की विक्री करने वाले नियम को क्रिशी अधिकारियों ने बदल दिया था अब विभाग फिर सरकार को इन परिवर्तनों की सिपारिश कर रहा है ग्राहक के खुशी से आपके दुकान पर ग्राहक को लाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान